आज मैं आपके साथ हैक शेयर करने वाली हूँ बहुत ही amazing से। आपने हैक पहले नहीं देखे होंगे और ये हैक आप अपने डेली रूटीन में यूज़ भी कर सकते हैं और इनसे आपको फ़ायदा ही मिलेगा। मार्केट से कोई भी चीज़ परचेज़ नहीं करनी है। तो बढ़ते हैं हमारे पहले हैक की तरफ। कई बार क्या होता है ना, जब हम लोहे की कढ़ाई को बहुत लंबे समय तक यूज़ नहीं करते हैं तो ऐसे जंग लग जाता है। तो हमारे घर में भी दूसरी कढ़ाइयाँ भी हैं, तो ये वाली आयरन की जो कढ़ाई है इसके ऊपर जंग लग गई है। तो आज ना मैं इसी आप आप ही के सामने इसको साफ़ करूँगी। तो इसको साफ़ करने के लिए मैं ले रही हूँ यहाँ केचप। केचप आप कोई भी ले सकते हैं, पैकेट्स वाला भी ले सकते हैं। मेरे पास टमाटो का पड़ा था, मैंने वो ले लिया है, क्योंकि केचप के अंदर ऑलरेडी विनेगर और बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे कि जंग बहुत अच्छे से जो है निकल जाता है और बहुत ही नीट एंड क्लीन हो जाती है हमारी कढ़ाई। तो हाथों से पहले तो मैं इसको जो है स्प्रेड कर लूँगी और जब ये स्प्रेड हो जाएगी तो एक मिनट के लिए इसको छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं थोड़ा सा ना यहाँ पर विम लिक्विड डालकर तो किसी स्टील स्क्रबर से इसको साफ़ कर लूँगी। जस्ट हमें ना 30 से 40 सेकंड के लिए इसको साफ़ कर लेना है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम गर्म पानी में ही उबालने के लिए रखेंगे, क्योंकि अलग से गर्म पानी भी डाला जाता है। तो मेरे पास इसी कढ़ाई में मैंने ना दो गिलास पानी ऐड कर दिया और इसमें हम कुछ चीज़ें डालेंगे जिससे कि बहुत ही ज़्यादा डीपली क्लीन हो जाएगी और जंग का बिल्कुल नामो निशान नहीं रहेगा। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, दो गिलास पानी तो मैंने डाल दिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा और विनेगर। बेकिंग सोडा आप कम मात्रा में भी इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमने गर्म पानी रखा हुआ है। तो थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच के करीब डाल दिया है। और अगर आपके पास लेमन है ना तो लेमन आप जूस निकाल कर उसके छिलके भी डाल सकते हैं और नहीं है तो आप विनेगर भी ऐड कर सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसको बॉईल करेंगे। जस्ट हमें एक मिनट के लिए बॉईल करना है। सारा जो कालापन है या फिर जो जंग लगी है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएगी। तो ये देखिए एक मिनट हो चुका है, बहुत अच्छे से बॉईल आ रहा है। मैंने गैस को ना अभी बंद कर दिया है और ये साइडों से अभी मैं थोड़ा सा इसको स्टील स्क्रबर की हेल्प से जो है खुरच रही हूँ, बट इसको ना ध्यान से करना है। तो अभी मैं क्या करूँगी, अभी मैं ना जो एक चम्मच की हेल्प से जो है इसको यूज़ करूँगी, बहुत ईजीली क्लीन हो जाएगा। और ये देखिए, क्योंकि गर्म पानी है ना, ठंडा पानी जब हम ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना तब आप ये नॉर्मल पानी से इसको धो लेंगे। तो यहाँ पर अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया है और नॉर्मल वाटर से धोने के बाद देखिए जंग बिल्कुल चली गई है। और ये जो कालापन है ना ये नहीं उतरेगा, क्योंकि ये ऑलरेडी अगर इसके ऊपर थोड़ी सी परत चढ़ेगी ना तब हम इसको गर्म करके और खुरचनी से इसको ना थोड़ा सा अच्छे से खुरचेंगे तो ये नॉर्मली निकल जाएगी। तो इसकी कोई भी चिंता नहीं करनी, जंग पूरी तरह निकल चुका है।
नेक्स्ट हैक आता है हमारा बहुत ही बढ़िया टमाटो केचप से रिलेटेड। आपने अगर गौर किया होगा तो दो तरह की केचप्स आती हैं अलग अलग मार्केट में और कुछ जो केचप होती हैं वो बहुत ज़्यादा थिक होती हैं, जब हमें रिक्वायरमेंट होती है तो वो निकलती नहीं हैं। तो इसी के साथ ही यहाँ पर मैं दो चीज़ें आपको बताना चाहती हूँ इसी के हैक के साथ। एक तो जब हम केचप निकालते हैं ना तो केचप के साइड जो बॉटल होती है ना वो बिल्कुल साइड से गंदी हो जाती है, इकट्ठा हो जाता है। सबसे पहले तो जो पानी मैंने गर्म रखा हुआ था ना उसी के बीच ही में ही मैंने ना इसको जस्ट तीस से चालीस सेकेंड के लिए ऐसे ही रख दिया। आप चाहें तो इसको नॉर्मल जो पानी आप बॉईल करते हैं ना उसके बीच में ही रखिएगा या गर्म पानी के बीच में। इससे क्या होगा ना, जो थिकनेस होगी ना जो हमारे सॉस की, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो नेक्स्ट हैक आता है, हमने इसको बिल्कुल थिकनेस को सही कर लिया। अब बारी आती है कि इसको नेक्स्ट टाइम गंदा होने से कैसे बचाएं। पहले तो मैंने इसको साफ़ कर लिया अच्छे से। तो आप क्या कर सकते हैं, क्लिंग रैप यूज़ कर सकते हैं। तो बोतल के चारों साइड ना और जो जहाँ पर ढक्कन लगता है स्पेशली वहाँ पर आपको ना क्लिंग रैप लपेट लेना है। इससे क्या होगा ना कि एक तो जो भी हम सॉस का यूज़ करेंगे थोड़ा सा भी पार्ट बाहर नहीं आएगा। अगर आएगा तो आप क्लिंग रैप को निकाल कर फेंक सकते हो और नेक्स्ट टाइम फिर क्लिंग रैप लगाकर इसको यूज़ कर सकते हैं। इससे जो बॉटल बिल्कुल गंदी नहीं होगी और जो थिकनेस है उसको भी हमने सॉफ्ट कर लिया। तो आप कभी भी जो है सॉस की बोतल का ये हैक ट्राई कर सकते हैं और मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि ये हैक्स कैसी लगे। नेक्स्ट है कि हमारा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी दिवाली आ रही है तो सफाइयाँ तो चारों तरफ हमें करनी ही हैं। तो ये जो हम सफाई करने जा रहे हैं तो बहुत ही नीट एंड क्लीन सफाई होगी हमारी। आ, किसी भी आप जो है बेबी वाइप का यूज़ कर सकते हैं, अपने फेस वाइप का यूज़ कर सकते हैं। मुझे सबसे ज़्यादा पर्सनली यही पसंद है, ब्रश वगैरह की हेल्प से भी ज़्यादा। तो इसको अगर बहुत ज़्यादा गंदा है ना टाइल्स वगैरह भी, तो इसमें आप जैसे मैं फेस वॉश का यूज़ कर रही हूँ तो आप भी कर सकते हैं। टाइल्स उतनी गंदी नहीं है, पर कई बार क्या होता है ना वाइट टाइल को आप बहुत ज़्यादा चमकाना चाहते हैं तो आप इसका यूज़ करेंगे। तो पहले तो मैं इसी वाइप से जो है बटन्स वाला एरिया साफ़ कर लूँगी। इलेक्ट्रिकल चीज़ें जितनी हो सके पानी से बचाव रखना चाहिए, तो आप ये टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। और देखिए ये ऐसा रूम है जहाँ पर ज़्यादा सफाई नहीं होती है और कुछ जो एरिया होते हैं वो ज़्यादातर क्लीन ही रहते हैं, तो आप उसको नॉर्मली कपड़े से भी वॉश कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैंने वाइप से अच्छे से साफ़ कर लिया और उसके बाद सूखे कपड़े से आप इसको साफ़ कर सकते हैं। बहुत ईजिली क्लीन हो जाएगा, ब्रश वगैरह की, बेकिंग सोडा, किसी चीज़ की आपको हेल्प की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। तो ये देखिए बहुत ही जल्दी से हो चुका है और बिल्कुल भी पानी नहीं है। तो आज मैं आपके साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ।
मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि आप अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए क्या क्या करते हैं, क्योंकि आज ना मेरे पास इसका वन स्टॉप सोल्यूशन है, बहुत ही amazing सा। क्योंकि आज मैं आपके साथ एक ये तेल शेयर करने वाली हूँ जो है कलौंजी ऑयल। आप देख रहे होंगे ये है नेचर श्योर का कलौंजी ऑयल। अब जैसे पुराने समय में भी कलौंजी के तेल को अच्छा समझा जाता था, इसको हम सेवन भी कर सकते हैं, इसे मालिश वगैरह भी कर सकते हैं, स्किन वगैरह पर, हेयर पर लगा भी सकते हैं, इसको कंज्यूम भी कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग से इसके रिजल्ट्स मिलते हैं और ये कोल्ड कंप्रेस्ड ऑयल है, सोने पे सुहागा, ऊपर से ऑर्गेनिक होता है, एक परसेंट भी उसमें केमिकल नहीं होता है, वो सबसे अच्छा ऑयल माना जाता है। तो उसी के बीच में है कलौंजी का ऑयल। आपके साथ मैं नेचर श्योर के बहुत सारे प्रोडक्ट बताती रहती हूँ, आपको रिकमेंड भी करती हूँ और आपको उनके यूजेस के बारे में बताती रहती हूँ, क्योंकि पर्सनली भी मैं उनको यूज़ करती हूँ। तो आपके साथ मैं ये सारे जो है प्रोडक्ट को शेयर करती रहती हूँ। तो उन्हीं में आगे है ये कलौंजी का ऑयल।
तो ये है नेचर श्योर का 100% pure and cold compress kalonji तेल, ब्लैक सीड ऑयल भी कहते हैं। ये डायबिटीज़ को मैनेज करता है, स्टिमुलेट करता है डाइजेशन को, और इसी के साथ ही हमारी आइज़ को, हार्ट को और किडनी को प्रोटेक्ट करता है, हेडेक को क्योर करता है, साथ ही जॉइंट पेन और क्रैम्प्स को भी, स्किन एंड हेयर डिसीजेज़ में भी ज़रूरी है, और इसी के साथ ही हमारे हेमरॉइड्स को भी ट्रीट करता है। ये हमारी स्टेमिना, एनर्जी को बूस्ट करता है, हम, हमारी इम्यूनिटी तो बूस्ट होती ही है, और हमारी ब्रेन मेमोरी को भी जो है बूस्ट करता है, हमारे इंटेस्टाइन जो वोम्स है उसको ख़त्म कर देता है जो, और इसी के साथ ही हमारे डाइजेशन को भी बढ़िया रखता है, हमारे हार्ट को हेल्थी रखता है। इतने सारे इसके फ़ायदे हैं। तो
और अगर आपको इस प्रोडक्ट के बारे में कोई भी नॉलेज चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पर जाकर फॉर्म फिल कीजिए और वो आपको जो नेचर श्योर के द्वारा डॉक्टर अपॉइंट किए गए हैं वो आपको कांटेक्ट करेंगे।
तो चलिए लौटते हैं हमारी हैक्स की तरफ। तो उसी हमने वाइप से ना हमने टाइल्स भी साफ़ की, वाइट टाइल है, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी, जो भी दाग धब्बे छिपे हुए भी रहते हैं ना वो भी क्लीन हो जाएंगे, क्योंकि वाइप में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है और ऊपर से हमने फेस वॉश भी इसके ऊपर लगाया तो बहुत ही जेंटली ये क्लीन कर देगा और आप देखेंगे बिल्कुल स्मूथ एरिया भी हो जाता है। आप इसको किसी भी चीज़ में सफाई के लिए यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बेस्ट हैक है, आपको कुछ भी अदर चीज़ों की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। नेक्स्ट हैक की तरफ बढ़ते हैं। हमारे घर में कोम होती है, तो ये मेरी ड्रायर वाली कोम है। तो इस इससे जब भी मैं बाल स्ट्रेट करती हूँ ना तो क्या होता है कि इसमें से बाल ना जो चिपक जाते हैं और मुझे ऐसे निकालने पड़ते हैं। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही बढ़िया हैक शेयर करना चाहती हूँ। आपके घर में अगर जो ज्वेलर के पास से अगर ऐसी फोम आती है और वो बॉक्स आप यूज़ नहीं करते तो फोम ना आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास ऐसी फोम नहीं है तो घर में जो भी सूट्स के साथ फोम एक्स्ट्रा आती है ना आप उसको कट कर लीजिए, और मैं विदाउट कट किए ही इसको ऐसे ही डाल रही हूँ। बहुत ईजीली जो है ये ब्रश के अंदर अपने आप जो है चला जाएगा, बस हल्का सा प्रेशर देने की ज़रूरत है। अगर ज़्यादा प्रेशर देंगे ना तो ये फट भी सकता है। तो फोम है बहुत ईजीली जो है होल कर लेती है। और ये देखिए बहुत आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी बाल वगैरह टूटेंगे ना ब्रश के साथ आप जब भी कॉम वगैरह करते हैं तो वो वो सारे बाल ना इसी के ऊपर आ जाएंगे और बिल्कुल भी आपको ना दिक्कत नहीं आएगी। तो यह हैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसको आप बहुत लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं, यानी कि ज़्यादा गंदा हुआ तो इसको निकाल कर फेंक दीजिए और नेक्स्ट ले लीजिए।
नेक्स्ट है कि हमारा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी घर में अगर जो धनिया के आप जो रूट्स को फेंक देते हैं ना तो आप फेंकने की बजाय उसे दोबारा धनिया उगा सकते हैं, जैसे कि कई बार मैं करती हूँ। और जैसे कि अभी हमने जो है धनिया के रूट्स ऐसे ही पानी में डालकर छोड़ दिए हैं। इससे क्या होगा ना, ये रूट्स तरोताज़ा रहेंगे और नेक्स्ट टाइम आप इसको ना गमले में भी लगा सकते हैं। और इन रूट्स का जो पानी होता है ना, वो आप जो है स्प्रे कर सकते हैं। इससे जो है ना पौधों में बहुत ही बढ़िया एक उनको न्यूट्रिशन वैल्यू मिल जाती है। तो मैं बहुत सारे आपके साथ हैक शेयर करती रहती हूँ और ये हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है, तो ट्राई आउट ज़रूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कैसा लगा। ये हैक भी है हमारा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी गार्डनिंग से रिलेटेड है। घर में जब भी आप आ, कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं उसके पील्स वगैरह निकालते हैं, प्याज, ककम्बर, पटैटोज़, तो उसमें ना पानी डाल कर रखिए। और जब वैसे काटते हैं हमें पानी साथ में ही लेकर बैठना चाहिए ताकि जो अनियन का जो हमारा स्मेल होती है या तीखापन होता है हमारी आंखों में नहीं जाता। तो एक तो ये चीज़ें सही रहती है। ऊपर से गार्लिक जब हम पानी में भिगो कर रखते हैं तो वो भी ईज़िली जो है उसके छिलके निकल आते हैं। तो ये पानी मैं ज़्यादातर क्या करती हूँ, जब इसका पानी बचता है ना, बहुत ज़्यादा अमाउंट में भी नहीं रखना होता, स्प्रे बॉटल में डालकर ना मैं इससे पौधों में स्प्रे कर देती हूँ। बहुत ही amazing सा आइडिया है। तो आज के सारे हैक्स में से आपका फेवरेट वाला कौन सा है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा चैनल को। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.